आज हम time and work के कुछ important questions करेंगे तो देखो कि यहां जो first question है यहां क्या बोला है कि A and B can do a piece of work in 18 and 24 days respectively they work together for 8 days and then A left the remaining work was finished by B important question है अब इस questions को कैसे करोगे तो सबसे पहले यहां देखोगे यहां दो person है A और B तो यहां हम लिख लेते हैं A और B किसी काम को A ने complete किया 18 days तो A के नीचे 18 लिखते हैं और B ने complete कर रहा 24 days तो B के नीचे 24 लिखते हैं अब हो करना कहा है कि इन दोनों का LCM find करोगे 18 और 24 का LCM find करोगे तो कितना आएगा 72 ठीक है उसके बाद इससे इसको divide करना और इससे इसको divide करना और divide करके जो आएगा इसके सामने हम लिखेंगे 18 के टेबल में 72 के इतने बार में जाएगा बोलोगे 4 times 24 के टेबल में 72 3 times तो यह जो मिला ना 4 और 3 यह हो जाएगा efficiency हो जाएगा 4 और 3 किसका a का efficiency 4 और b का efficiency 3 यहां तक क्लियर है इसे हम लोग बोलते है total work इसको हम लोग बोलेंगे total work क्लियर है अब देखोगे आगे हम देखते है question में कि they work together for 8 days दोनों मिलकर कितने दिने तो काम की 8 days तक तो दोनों का efficiency कितना है तो a और b का efficiency को अगर हम plus करे तो 4 प्लस 3 कितना हो जाए 8 days यानि कितना काम कर लेंगे 8 days में तो बोलोगे 870 56 काम complete हो जाएगा 8 days में दोनों मिलकर ठीक है तो देखोगे अब यहां total work कितना था 72 जिसमें से काम हो चुका कितना 56 उसके बाद यह छोड़कर चला जाता है काम तो बाकि जो बच जाएगा काम को वह कितने दिनों में complete कर यह आप से पोच रहा है तो देखोगे अभी कितना काम बचा तो क्या करेंगे 72 से 56 को हम माइनस कर लेंगे है ना तो यह जो माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 16 जो यूनिट का काम जो बचा हुआ है यह कून करेगा बी करेगा कितने दिनों में complete करेगा त कि काम 3 बचा हुआ है तो 16 को ऊपर रखेंगे और नीचे क्या करेंगे बी का efficiency को रखेंगे तो बी का efficiency कितना है 3 है इसको डिवाइड कर तो mix fraction में आएगा कितने बार में 53 जा 15 ऊपर हुआ नीचे 3 इतने दिनों में बाकी बचा हुआ काम को बी complete कर लेगा तो options में देखोग next question देखो question number 2 यहां देखा है कि A can do a piece of work in 12 days ठेक है B can do it in 18 days they work together for 2 days and then A leaves तो how long will we take to finish the remaining work यह question है same पहला जैसा ही question है तो यहां बोला है कि A किसी काम को 12 दिन में complete कर रहा है तो हम यहां लिखेंगे A उसके नीचे 12 दिनगे है फिर B उसी काम को कितने दिनों में complete कर रहा है 18 days इसके नीचे 18 लिखते हैं फिर सबसे पहले इन दोनों का हम LCM कर लेते हैं LCM कितना होगा भई यह हो जाएगा 36 फिर इससे इसको डिवाइड करोगी तो यह हो जाएगा 3 times इससे डिवाइड करोगे इसको तो यह जाएगा दो तो यह 3 और 2 जो होगा efficiency होगा A का efficiency 3 और B का efficiency 2 और 36 आपको देख रहा है यह हो जाएगा total यहां तक के लिए अरे अब आगे देखते है question यहां देवाए कि they work together for two days यानि दोनों मिलकर दो दिन तक काम किना तो दोनों का सबसे पहले हम efficiency को ले लेते हैं दोनों का efficiency हो जाएगा 3 प्लस 2 यानि 5 कितने दिन तक काम किये दो दिन तक तो 5 तूजा हो जाएगा 10 है ना तो अब देखोगे 10 यूनिट का काम 2 दिन में यह complete हो चुका है है ना तो बाकी अब बचा कितना क्योंकि देखोगे उसके बाद बोला है कि A काम चोड़कर चला जा रहा है तो A चोड़क है तो यह हो जाएगा 26 यह बचा हुआ काम है अब इस बचे हुए काम को कि A चोड़कर चला चुका है तो complete कुन करेगा B करेगा तो B का efficiency कितना है 2 है तो 26 यानि कितना हो जाएगा 30 तो 13 डेज में बाकी बचा हुआ काम को B complete कर जाएगा ठीक है इस questions का answer जो होगा 13 होगा options में देखो कि option number हो जाएगा 50 next question देखो question number 3 यहां दिया हुए कि A B and C can complete a piece of work in 10, 12 and 15 days respectively ठीक है they started the work together तीनों एक साथ मिलकर काम की but A left the work before 5 days of its completion काम खतम होने के 5 दिन पहले ए छोड़ दे रहा है ठीक है उसके बोला है कि B also left the work two days after A left जब A छोड़ा उसके दो दिन के बाद B भी छोड़ दे रहा है ठीक है in how many days was the work completed अब इस questions को कैसे करोगे important questions है देखोगे इस questions को हम लोग कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहां पर जो दिया वाना तीनो परसन ए बी जी इन तीनों को लिख लेना है और कितने दिनों में complete कर रहा है 10 days, 12 days और 50 days उसके बाद यहां तक तो process ठीक है अब इन तीनों का सबसे पहले आप क्या करोगे LCM पहले find कर लोगे तो यह LCM फिर कितना हो जाएगा? यह हो जाएगा 60 है इस से इस apart करोगे तो यह 6 बढर में जाएगा इस से इसको divide करोगे 5 बढर में इस से फिर इसको divide करोगे तो यह जाएगा 4 तो यह तो होग गया efficiency आप देखोगे अब यहाँ पर बोल कहा रहा है कि एक साथ तो काम करें बाट A left the work before five days of its completion काम खतम होने के पास दिन पहले छोड़ के जा रहा है ना तो देखो इस condition में आपको क्या करना होगा A छोड़ के जा रहा है तो A के लिए हम क्या करेंगी अब देखोगे A का efficiency कितना है six है तो यहां पर हम निकाल के इसको रख लेंगे आगे देखोगी उसके बाद बुला है कि वी अलसु लेब्स दावर टू डेस आफ्टर ए लिए चोड़ रहा है तो उसके दो दिन के बाद ठीक भी भी छोड़ रहा है तो काम खतम होने के पास दिन पहले तो यह दो दिन तक तो तो था उसके बाद चोड़ा यानि कितने दिनों के लिए छोड़ रहा हो तीन दिनों के लिए चोड़ रहा है तो यहां पर क्या करेंगे सबसे पहले हम B का F.C.C. को लिखेंगे यहां पर 5-10 और इंटू क्या क्या करेंगे नमर और कितना हो जाएगा कंपलिशन होने के के पहले यानि तीन हो जाएगा क्योंकि यह दो टू डेस आफ्टर एलेस ठीक है तो अब यह कितना हो जाएगा 15 यूनिट का का अब हम यहां पर इस कंडिशन में टोटल वर्क हम निकाल लेंगे तो देखोगे यह तो टोटल वर्क थाई बट यहां पर काम खतम होने के पहले लिए चोड़ रहा ना टोटल वर्क अब यह हो जाएगा 60 प्लास 30 प्लास 50 याद रखोगे तिक हैं तो यह कितना हो जाएगा 105 यूनिट का कम यह हो जाएगा टोटल अब आपको निकालना है किन हो मेनी डेस वास दो वर्क कम्प्रिट होगा इस कंडिशन में आपको क्या कर इसको उपर रखना है 105 और नीचे क्या करोगे इन तीनों का efficiency से divide कर दोगे answer आ जाएगा यह हो गया 6 4 हो गया 10 अब प्लास 5 15 कितनी बार में जाएगा 7 times यानि answer हो जाएगा 7 days किलियर है options में देखोगे options में option number हो जाएगा c correct और इक बार क्लियर करवा जता हो ऐसे condition में जब काम खत्म होने के पहले अगर छोड़े तो उस condition में आपको efficiency निकालना है total work निकालना efficiency निकाल लोगे आप यहां से divide करने के बाद उसके बाद जो काम खत्म होने के पहले छोड़ रहा है यानि 5 days before of its completion न तो एका efficiency को लिखना है और कितने दिन complete होने के पहले छोड़ रहा है पास दिन इंटु करोगे 30 आएगा फिर भी यहां बोला है कि left the work two days after a left तो बचा कितना three days क्योंकि total तो five days पहले छोड़ रहा था तो दो दिने तो काम किया तो बचा कितना नेक्स को देखते हैं नेक्स कोशन देखते हैं नेक्स कोशन दुपर को यहां दिया हो है कि एक complete a piece of work in 10 days बी इन 15 days c in 20 days तो सबसे पहले आप क्या करोगे तीनों का हम यहां नाम लिख लेते हैं ए बी और यह हो गया अब उसके बाद एक इतनी दिनों में complete कर रहा है 10 days बी कर रहा है आपका 15 days c हो गया 20 days है ना फिर तीनों का आप में यहां पे इस तरह से सब्सक्राइब करोगे तो यह सब्सक्राइब तो 60 होगा इससे डिवाइट करोगे 6 बर में इससे डिवाइट करोगे 4 बर इससे डिवाइट करोगे 3 टांग यह हो जाएगा यह हो जाएगा अब आगे क्या बोला है कि a and c work together अगर दोनों मिलकर काम करें for two days and then a was replaced by a or c दोनों मिलकर काम करें कितने दिनों तक दो दिनों के लिए न तो हम यहां पर लिखेंगे a plus c दोनों मिलकर काम किये कितने दो दिन तक तो a plus c यानि इन दोनों का efficiency को भी add करना होगा तो a और c का efficiency कितना हो गया 6 plus 3 यानि 9 तो 9 into 2 करोगे तो यह हो जाएगा ठीक है यहां तक अच्छे उसके बाद हम क्या करते हैं कि a was replaced by b a किसको replace कर रहा है b को replace कर रहा है तो पहले हम यहां पर remaining work को find कर लेते हैं तो यह हो गया 60 और यह minus कर लेते हैं 18 यानि यह हो जाएगा 42 ठीक है अब a replace हो रहा है किसके जगा b के जगा यानि अब b plus c दोनों मिलकर काम करेंगे तो b plus c का efficiency हमारा कितना है पहले यह देख लो तो b plus c का efficiency हो जाएगा यहां पर b और c यानि 4 प्लस 3 7 ठीक है यह के लिए रहे है अच्छे इन how many days all together work was completed ठीक है तो देखोगे अब b plus c अब यह वाला जो काम जो बज गया ना यानि remaining वार इसको कौन complete करेगा इन दोनों मिलकर complete करेंगे बी और c तो b और c का efficiency कितना 7 है तो 7 से divide करेंगे कितने बार में जाएगा six times यानि six days में complete होगा है ना अच्छे अब देखोगे अब यह six answer नहीं होगा ठीक है कि बी और c मिलकर six days में complete कर रहा है यहां पूछाए कि in how many days all together work was completed total मिलकर ना कितने दिनों में तो यहां पर b और c को 6 दिन लगा और a और c को कितना दिन लगा था यहां पर देखोगे two days दिया हुआ है था ना तो six plus two फिर कितना हो जाएगा total eight days हो जाएगा इस questions का जो correct answer का eight days options में देखोगी option number हो जाएगा फिर डी correct तो अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं हो जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं के बेल एकन को क्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपका शाने ची मिल सकेए